घाट गोमती बैराज तक अब बढ़ा दिया गया है। सुबह से अब तक श्मशान घाट पर लाशों की लगातार कतार लगी हुई है। भैंसाकुंड पर पांच पांच की कतार में लाशें फूकी जा रही हैं। गोमती बैराज के नजदीक तक यहां पर श्मशान घाट यहां पहुंच गया है। Lucknow के श्मशान घाट पर नजारा दिल दहला देने वाला है। और इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ संवाददाता अभिषेक हमारे साथ जुड़ गए हैं। अभिषेक, लगातार Lucknow की हालत चुनौतीपूर्ण बनी हुई है, श्मशान घाट का प्रसार किया जा रहा, इतना दबाव है शमशान में।
देखिए, Lucknow में कई शमशान घाट इस समय काम कर रहे हैं और वहां पर सब जगह लगभग यही दबाव है, क्योंकि वहां पर क्षमता से ज़्यादा शव पहुंच रहे हैं। उसमें कोविड पेशेंट्स के भी शव हैं और नॉन कोविड के भी हैं। तो ऐसे में सभी जगह दबाव देखा जा रहा है और इसीलिए नगर निगम प्रशासन ने जितने भी उनके क्षेत्र में ऐसे शवदाह गृह हैं उनको अपग्रेड करने के लिए वहाँ पर, वहाँ पर मजिस्ट्रेट की नियुक्ति भी कराई गई शासन की तरफ से और व्यवस्थाओं को भी और अपग्रेड किया जा रहा है क्योंकि दबाव बहुत है। अभी इस वक्त हम भैंसाकुंड धाम, जो कि जो सबसे बड़ा शवदाह गृह है Lucknow में, उसकी एक तस्वीर दिखाते हैं और ये थोड़ा अलग तरीके की है क्योंकि नदी के ठीक बगल में हम दूसरी तरफ से दिखा रहे हैं ये। और ये तकरीबन साढ़े सात सौ आठ सौ मीटर का एक जो ट्रैक है, ये, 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 ये नदी के किनारे रिवर वॉकिंग ट्रैक है यहाँ पर। और आप देखिए कि मेरे सामने दस चिताएं इस वक्त जल रही हैं, वेटिंग में लोग हैं और साथ ही साथ इलेक्ट्रिक वाला जो शवदाह गृह है वहां भी लगातार, चित, वहां भी लगातार क्रिमेशन किया जा रहा है, अंतिम संस्कार चल रहा है लोगों का। तो ये जो तस्वीर है ये बिल्कुल स्पष्ट बता रही है कि प्रेशर कितना है। एक समय शवदाह गृह में पहले गिनी चुनी ही डेड बॉडीज आती थी जो जिनका, जिनका देहांत होता था, लेकिन मौजूदा समय में जो तस्वीर है आपको चिताएं कभी बुझती हुई दिखाई नहीं देंगी। ये बहुत अच्छी तस्वीरें नहीं हैं, विचलित जरूर कर सकती हैं, लेकिन सच्चाई तो यही है कि आप इन तस्वीरों को देखिए। मेरे ठीक सामने इस समय मैं दस चिताओं को जलते हुए देख रहा हूं, वेटिंग में लोग हैं और सुबह से लगातार ये प्रक्रिया चल रही है। जगह कम पड़ गई है तो ये जो रिवर फ्रंट का हिस्सा है, जो ट्रैक बनाया गया है, उसको शवदाह गृह के रूप में लाशें जलाए जाने के लिए, चिताओं, चिता सजाने के लिए लगातार इस जगह को पूरा इस्तेमाल किया जा रहा है। और एक कोने से दूसरे कोने तक तकरीबन सात सौ मीटर का ये हिस्सा है, लगातार उसके किनारे आपको ये लाशें जलती हुई दिखाई देंगी। जो टीन शेड्स आप देख रहे हैं, पहले एक्चुअली तस्वीर यही हुआ करती थी और इसी टीन शेड्स के नीचे ही क्रिमेशन होता था, अंतिम संस्कार हुआ करता था। लेकिन अब क्योंकि वहां जगह कम पड़ गई है, इतनी डेड बॉडीज आ रही हैं, तो उसके बाहर अब जहां जगह मिल रही है लोगों को, तकरीबन साढ़े सात सौ आठ सौ मीटर का जो प्लेटफॉर्म है, लगातार उसमें चिताएं जल रही हैं, लगातार वहां पर अंतिम संस्कार चल रहे हैं और बड़ी तादाद में अभी भी लोग आ रहे हैं यहाँ पर जिनका देहांत हो रहा है, जिनका दुखद देहांत हो रहा है, उसमें कोविड पेशेंट्स भी हैं, नॉन कोविड पेशेंट है। एक और चीज़ मैं ज़रूर बताना चाहूँगा, ये जहाँ से जो चिमनी है, जो धुआं आपको दिख रहा है, ये इलेक्ट्रिक फर्नेस है। यहाँ पर इलेक्ट्रिक शवदाह गृह है और ये लगातार इस तरीके का धुआं यहाँ पर आप कभी भी आइए, इसका मतलब इलेक्ट्रिक शवदाह गृह लगातार काम कर रहा है, वहाँ पर लगातार डेड बॉडीज आ रही हैं। और इसके अलावा कोविड और नॉन कोविड, इन दो जगहों को अलग-अलग कर दिया गया है। मेरे ठीक बाईं तरफ जो इलेक्ट्रिक वाला हिस्सा है उसके पास कोविड पेशेंट्स का क्रिमेशन किया जा रहा है और दाहिनी तरफ जो ये दो टीन शेड्स दिख रहे हैं यहाँ पर नॉन कोविड पेशेंट्स का कराया जा रहा है। तो बड़ी भारी तादाद में लोग यहाँ पर आ रहे हैं क्योंकि लोगों का देहांत हो रहा है।
अभिषेक, हम चाहेंगे कि जो हमारे दर्शक हैं उनको वो तस्वीर आप दिखाइए कि जो पहले दरअसल हालात थे और अब जो हालात हैं, अब जो यहाँ पर प्रसार किया गया है उसमें क्या व्यवस्था की गई है, कहाँ तक प्रसार किया गया है, किस तरह से यहाँ पर जो डेड बॉडीज आ रही हैं उनका अब क्रिमेशन यहाँ पर किया जा रहा है, क्योंकि प्रसार किया गया है।
यहाँ पर एक मजिस्ट्रेट की नियुक्ति की गई है, नगर निगम के कर्मचारी यहाँ लगाए गए हैं।
ये प्लानिंग है कि दबाव के बाद अब यहाँ पर क्षेत्र का दायरा बढ़ाया गया है कि जिससे लोगों को इंतजार न करना पड़े। तो पहले क्या व्यवस्था थी, अब किस तरह से बदलाव किया गया, ये जरा हमारे दर्शकों को समझाइए।
जी हाँ बिल्कुल, देखिए शैलेंद्र, क्योंकि बहुत लंबे समय से हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर और इस महामारी से पहले भी जब ये, ये शवदाह गृह, ये जो बैकुंठ धाम ये काम किया करता था, तो यहाँ पर ये जो तीन टीन शेड्स आपको दिख रहे हैं, ये टीन शेड्स के नीचे ही अंतिम संस्कार होता था, विधिवत रिचुअल्स के साथ अंतिम संस्कार कराया जाता था। टीन शेड नंबर एक, दो और तीन, और साथ ही साथ एक इलेक्ट्रिक फर्नेस भी है जहाँ पर विद्युत शवदाह गृह है। लेकिन अभी आप देखिए कि ये जो आखिरी टीन शेड है, इसके बाद भी तकरीबन 400 मीटर आगे तक जो प्लेटफॉर्म से लगातार चिताएं बनाई गई हैं, चिताएं सजाई गई हैं और क्रिमेशन लगातार चल रहा है यहाँ पर। तो ये समझा जा सकता है कि एक्सपेंशन किया गया है क्योंकि इतनी भारी तादाद में लोगों का निधन हुआ है कोविड और नॉन कोविड पेशेंट्स का। तो जो पहले एक सीमित क्षेत्र था, सीमित दायरा था, उससे बाहर हट करके अब क्रिमेशन कराया जा रहा है और इसके लिए चिताएं सजाई गई। आप दूसरी तरफ देखिए, ये गोमती नदी का एक बैराज है, टीन शेड से काफी आगे तक तीन, तीन चिताएं इस वक्त मैं खुद देख पा रहा हूं। तो ये, ये प्रक्रिया लगातार चल रही है और जो एक हिस्सा जो पहले बैकुंठ धाम भैंसाकुंड जिसको बोलते हैं, शवदाह गृह जहां पर था, उससे हट करके तकरीबन दोनों ही तरफ, नदी के दोनों ही तरफ लगातार ये अंतिम संस्कार की क्रिया चल रही है।
बिल्कुल अभिषेक, आप हमारे साथ बने रहिए।
नगर।
लगातार हम ताज़ा अपडेट्स अपने दर्शकों तक पहुंचा रहे हैं कि क्या इंतजाम किए जा रहे हैं। लगातार Lucknow के हालात चुनौतीपूर्ण बने हुए हैं। वहीं दिल्ली से खबर है जहां पर ऑक्सीजन का भारी संकट हो गया है। अस्पतालों के बाहर मरीज तड़प रहे हैं। ऑक्सीजन के अभाव में मरीजों की मौत हो रही है।